Hello friends, welcome to our channel. In this video I am going to provide you the list of uh, documents which are required before interview board with proof. क्योंकि जब तक आपको प्रूफ नहीं मिलेगा then you guys don't believe कि यही documents आपको चाहिए। ओके, तो इस वीडियो में आपको मैं इंटरव्यू एडमिट कार्ड दिखाऊंगी along with the attached document list जो आपको मंगाई जाती है before interview board. Then after that we discuss the result date of MNS की मोस्ट प्रोबेबली कब तक आ सकता है, और उसके बाद application form for MNS 2021। तो स्टार्ट करते हैं। See guys, first of all आपका जो एडमिट कार्ड है वो इस तरीके से आएगा इंटरव्यू का। एडमिट uh, कार्ड आपका दो टाइम आता है। फर्स्ट जब आप रिटन टेस्ट देते हो उसके लिए एडमिट कार्ड आता है। जब आपका एडमिट कार्ड के बाद आपका लिस्ट जो बनती है जिसमें आप पास होते हो मेरिट लिस्ट में, कट ऑफ से ऊपर अगर आपके मार्क्स आते हैं, तो उसके बाद उसके एक दो हफ्ते बाद ही आपका इंटरव्यू के लिए एडमिट कार्ड आ जाता है। तो जिन बच्चों की उसमें कट ऑफ से ऊपर मार्क्स होते हैं तो उनके लिए एडमिट कार्ड अलग से आता है जो कि इंटरव्यू का होता है। तो वो इस टाइप से है। यहाँ पर मैंने कुछ इन्फॉर्मेशन है जो हाइड कर रखी है ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस। तो इस जो इंटरव्यू है आपको ये जो मैं डॉक्यूमेंट लिस्ट प्रोवाइड कर रही हूँ ये इस इंटरव्यू के पीछे ही बैक साइड पर दो पेजेस आते हैं जहाँ पर आप, आपके डॉक्यूमेंट्स लिखे होते हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो लेके आने हैं, ठीक है, interview board जब आपका होगा उससे पहले। वन मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग जो मुझे भी डाउट था कि क्या इंटरव्यू और मेडिकल दोनों साइमल्टेनियसली चलते हैं, तो द आंसर इज़ यस। आपका जिस दिन इंटरव्यू होगा उसी दिन से आपका मेडिकल भी स्टार्ट हो जाएगा। मान लो फॉर एग्जांपल कि इंटरव्यू के लिए 30 बच्चे बुलाए गए हैं तो 15 बच्चों को मेडिकल के लिए भेज देते हैं उसी दिन से, और ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में उनका मेडिकल हो जाएगा, वो एक हफ्ते तक चलता है। तो वो आपको मैं सारे डिटेल्स बता दूंगी कि आपको क्या-क्या लेके जाना है, बट पहले हम documents डिस्कस कर लेते हैं, बिकॉज documents अगर आपके क्लियर होंगे ना तो अगर आपका इस बार, अ, हो जाए ऐसा मैं चाहती हूँ, बट इन द केस अगर आपका लिस्ट में नाम नहीं आता है तो डेफिनेटली आप नेक्स्ट ईयर तो दोगे ना MNS का, तो तब आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। तो अभी से अपने documents को प्रिपेयर करके रखो। Okay okay, I am providing the list. तो this is interview admit card. अगर आपको अब आपको क्या-क्या चाहिए, सी गाइस लिस्ट में सारा लिखा होता है तो अलग से आपको कोई लिस्ट निकालने की ज़रूरत नहीं है। आ, ये आपका इंटरव्यू के साथ ही आएगी लिस्ट documents की जो आपको चाहिए। एंड फिर भी आपको ऐसा चाहिए कि लिस्ट चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके ओके, आपको क्या करना है, पहला पॉइंट देखो, you must bring the print out of your interview admit card. ये जो इंटरव्यू एडमिट कार्ड मैंने स्टार्टिंग में दिखाया है इसका आपको फ़ोटो कॉपी लेके जानी है एंड आपको एक फ़ोटो अटैच्ड भी करके जानी है जो आपके इंटरव्यू पर ऑलरेडी पेस्टेड फ़ोटो है उसके साथ। देन अब इसके बाद पहला तो इन्होंने बोल दिया कि इंटरव्यू का आपको एडमिट कार्ड लेके जाना है। उसके बाद जितने भी ये डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है इन सब की आपको दो कॉपी लेके जानी है, sorry one original and one photo copy. तो आपको टोटल टू डॉक्यूमेंट्स ईच लेके जाने हैं जो भी आपको लिस्ट प्रोवाइड की गई है along with original. Okay, one photo copy and this original. Okay, तो सेकेंड पॉइंट, पहले आपको इंटरव्यू का एडमिट कार्ड लेके जाना और उसकी फ़ोटो कॉपी भी, मतलब आपको दो इंटरव्यू के एडमिट कार्ड लेके जाने हैं। Then next one is you must produce the following documents before the interview board. तो ये आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। यहाँ पर ए पॉइंट जो लिखा है उसमें देखो, to be produced in original along with one attached copy, ठीक है, फोटो कॉपी। इसमें आपको क्या क्या लेके जाना है। सी गाइज, आपको जो भी डाउट है वो मैं सारा क्लियर करूँगी, क्योंकि जब मैंने अपने डॉक्यूमेंट्स बनाए थे तो मुझे भी काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी थी। तो आई होप वही सेम प्रॉब्लम आपको भी आएंगी, तो मैं पहले से ही आपको क्लियर कर देती हूँ ताकि आपको डॉक्यूमेंट्स जब आप बनवाने जाओ तो कोई प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। ओके, तो पहले आपको टेंथ मार्कशीट, उसकी फ़ोटोकॉपी, ठीक है, बार बार मैं फ़ोटोकॉपी नहीं बोलूँगी, सबकी आपको फ़ोटोकॉपी लेके जानी है। तो टेंथ की मार्कशीट आपकी, उसके साथ आपकी photocopy, then tenth pass certificate, equivalent certificate including date of birth. See guys, ये जो टेंथ पास सर्टिफिकेट है वो इसलिए बोला है क्योंकि अगर कोई बच्चा है जिसने टेंथ तक किसी स्कूल में पढ़ाई की है और ट्वेल्थ दूसरे स्कूल से किया है, तब आपको ये टेंथ सर्टिफिकेट, पासिंग सर्टिफिकेट चाहिए, वरना इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। और वैसे भी वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग, अब तो जो सी सी ई पैटर्न है, ठीक है, टेंथ तक सी सी ई पैटर्न है, तो वो पासिंग सर्टिफिकेट नहीं देते हैं। ओके, तो इसमें कंफ्यूज मत होना। Then next is transfer certificate, आपको टी सी लेके जानी है जो आपको आफ्टर ट्वेल्थ मिलती है, जब आप ट्वेल्थ पास आउट करते हो तो वो टी सी देते हैं, ठीक है, वो आपको टी सी लेके जानी है। ट्वेल्थ मार्कशीट लेके जानी है, ठीक है। फोर्थ पॉइंट इज़ ट्वेल्थ की आपको मार्कशीट लेके जानी है। उसके बाद क्लास ट्वेल्थ पास सर्टिफिकेट या क्लास ट्वेल्थ अपीयरिंग सर्टिफिकेट। तो कई सारे बच्चे हैं, मैंने भी नहीं लिया था अपने स्कूल से, लेकिन जब मुझे ये डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट प्रोवाइड की गई तब मुझे पता चला कि हाँ, एक पासिंग सर्टिफिकेट भी होता है जो आपको स्कूल से ही मिलेगा। तो कई बार ऐसा होता है हम पासिंग सर्टिफिकेट लेना भूल जाते हैं अपने स्कूल से, तो स्कूल जहाँ से आपने ट्वेल्थ की है वहाँ आप उस स्कूल में जाओगे तो डेफिनेटली वो आपको पासिंग सर्टिफिकेट प्रोवाइड करेंगे। Okay, then next is migration certificate, ठीक है, माइग्रेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर वो ट्वेल्थ का लेते हैं। वैसे मैं टेंथ का भी लेके गई थी, लेकिन टेंथ और ट्वेल्थ का मा-, मा-, जो माइग्रेशन सर्टिफिकेट है वो आप दोनों लेके जा सकते हो, वैसे ट्वेल्थ का चाहिए होता है।
Then next is Aadhaar card. आपका आधार कार्ड सबके पास होता है, आधार कार्ड, आधार कार्ड लेके जाना है, उसकी फ़ोटो कॉपी, सबकी फ़ोटो कॉपी है। Then nationality certificate. See guys, nationality certificate में भले ही लिखा है, अगर आपके पास है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, एंड नहीं है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसमें मैं ये आपको बताना चाहूँगी कि आधार कार्ड जब नहीं बन रहे थे पहले, उससे पहले नेशनलिटी सर्टिफिकेट चलता था जो इंडिकेट करता था दस that you are resident of Indian, okay, you are Indian. तो अब जब आधार कार्ड आ गया तो नेशनल सर्टिफिकेट बनना बंद हो गया है। तो प्रॉब्लम मत क्रिएट करना, पैनिक मत होना कि नेशनल सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है नेशनलिटी सर्टिफिकेट के, इसे आप कट भी कर सकते हो। Then next, next is domicile certificate, ये आपको मस्ट है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट आपको चाहिए होता है और डोमिसाइल जो आपको इंडिकेट करेगा आपके एड्रेस को, ठीक है, आपका जो एड्रेस है वो उसके लिए होता है domicile certificate. Then next is gap certificate. When there is a gap of more than two years. For example, अगर आपने टेंथ किया है, ठीक है, और टेंथ और ट्वेल्थ में दो साल लगते हैं पासिंग होने में, ठीक है, टेंथ के बाद ट्वेल्थ आने में दो साल लगते हैं। अगर यहाँ पर आपको दो साल से ज़्यादा का अगर आपका गैप है, it means मतलब आप टेंथ में फ़ेल हुए हो या फिर इलेवेंथ ट्वेल्थ में कोई, मतलब मैं ये नहीं बोल रही फ़ेल हुए, आपको कोई आ, कोई आ, बीमारी हो गई है या उस साल आपने एडमिशन नहीं ले पाए किसी रीज़न से, तो वो यहाँ पर वो मांग रहे हैं आपका gap certificate where there is a gap of more than two years, ठीक है, between passing of class tenth and twelfth examination, a certificate stating that the reason for the gap to be obtained from the principal of the school from where you twelfth completed. तो ये जो गैप सर्टिफिकेट है ये आपको प्रिंसिपल प्रोवाइड करेगा जहाँ से आपने ट्वेल्थ किया है, और वो प्रिंसिपल सर्टिफिकेट में ये इंडिकेट करेगा कि आपका रीज़न क्या था कि आपके ये दो साल से ज़्यादा गैप क्यों आया है, ठीक है। तो ये तो हर बच्चे के लिए नहीं है, जिसके पास जिसका में गैप आया है उसी के लिए ये लेके जाना है। Then next is proof of having passed a regular candidate to be obtained from the school where twelfth is completed. तो सी गाइज, ये मैंने बनवाया था। ये कैसे बनवाना है आपको, जिस स्कूल से आपने ट्वेल्थ की है उस स्कूल के, उस स्कूल के प्रिंसिपल से बोलना, ठीक है, कि यहाँ पर हमें एक आ, मतलब पेपर प्रोवाइड करो। वो प्रिंसिपल ही खुद आपको मतलब ए फोर शीट पे स्टेटमेंट लिख देगी कि this, this is her name and she और she is a regular candidate of our school, और वो सिग्नेचर कर देंगे प्रिंसिपल। तो ये सिंपल सा सर्टिफिकेट है, इसमें कोई एज सच सर्टिफिकेट नहीं है कोई, ठीक है। नॉर्मल ए फोर शीट पे प्रिंसिपल अपना स्टेटमेंट लिख देगी रेगुलर रेगुलर कैंडिडेट का, ना नीचे अपने sign, okay.
Then next is two latest character certificates from the different gazette officer. तो दो डिफरेंट जो गजेस्टेड ऑफिसर होते हैं उनसे आपको दो कैरेक्टर सर्टिफिकेट बनाते हैं, बनाना है। लेटेस्ट कैरेक्टर सर्टिफिकेट का मतलब है वो डेट लिख के देंगे और अपने सिग्नेचर करके देंगे, ठीक है। तो डेट होगी तो वो लेटेस्ट कैरेक्टर सर्टिफिकेट होंगे आपके दो डिफरेंट गैजेट ऑफिस से। तो ये आप आ, कोई लाइक तहसीलदार है वो गजेस्टेड ऑफिसर होते हैं, वैसे तहसीलदार नहीं होते, डीएम वगैरह होते हैं, या फिर कोई एमबीबीएस डॉक्टर हो वहाँ से भी बन सकता है, ठीक है। तो आ, मेरा आर्मी बैकग्राउंड था तो मैंने एक सर से बनवाया था जो एमबीबीएस के थे, MD and MBBS army के जो डॉक्टर होते हैं उन्होंने बनवा बन, बना के दे दिया था। बट अगर आप सिविलियन हो तो नो प्रॉब्लम, बाहर से भी बन सकता है, ठीक है। Then next is certificate from the principal of school stating that the candidate has appear for 12th exam board. ये उन इस बच्चों के लिए है, ये उन स्टूडेंट के लिए है। दिस थर्टीन, थर्टीन जो पॉइंट है, certificate from the principal of school stating that the candidate has appeared for the 12th board exam in 2019, मतलब 2020 हो जाएगा अगर आपका 2020 का है, and has attached copy of hall ticket. जिन्होंने ट्वेल्थ अपीयरिंग में एग्ज़ाम दिया है उनके लिए ही आप पढ़ लेना, सबके लिए नहीं है। जिन्होंने ट्वेल्थ इसी साल दिया है 2020 में और उसी साल उन्होंने MNS का एडमिट का, उनका इंटरव्यू का एडमिट कार्ड आया, तो उसमें ये आपको डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं इन बिफोर interview board. तो इस स्टेटमेंट को आप पढ़ लेना, नॉर्मल है आपका जो जहाँ से आपने ट्वेल्थ की है वहाँ की आपको एडमिट कार्ड और जो प्रिंसिपल स्टेट करेंगे कि ये कैंडिडेट है अपीयरिंग ट्वेल्थ बोर्ड, ठीक है। And then next is candidate of S C S T if applicable for not below the rank of first class magistrate and tehsildar sub division officer of the area where the candidate and और हर फैमिली नॉर्मली resides. तो ये आपको, आपको सर्टिफिकेट लेके जाना है अगर आप एस सी और एस टी से बिलोंग करते हो, अगर आपकी कैटेगरी एस सी और एस टी है तब आपको ये सर्टिफिकेट लेके जाना है। Then next is dependent certificate of army और ex service personnel from the competent and if applicable, ठीक है। अगर आपके फादर आर्मी में हैं, ठीक है, या फिर एक्स सर्विस मैन है मतलब रिटायर्ड है, तो आपको वो भी डॉक्यूमेंट्स लेके जाने हैं। Then dependent certificate के बाद सी गाइस, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि अगर आर्मी में है तो कुछ फ़ायदा होगा और डिपेंडेंट सर्टिफिकेट का फ़ायदा होगा, तो डेफिनेटली फ़ायदा होता ही है, ठीक है। क्योंकि ये मैंने नोटिस किया है जब आपका इंटरव्यू में आपका डॉक्यूमेंटेशन होगा इंटरव्यू से पहले, तो जिनके बच्चे आर्मी में होते हैं, ठीक है, या एक्स सर्विस मैन होते हैं, तो अलग से कोई एक कलरफुल स्लिप लगा के देते हैं आपके जो डॉक्यूमेंट सारे कलेक्ट हो जाते हैं उसके बाद, ठीक है। कलेक्टेड डॉक्यूमेंट्स में वो आपके एक स्लिप लगा के देते हैं, फिर आपको इंटरव्यू के लिए जाने देते हैं।
The next is certificate of proof, war widows, dependent of personnel killed in the action, dependents of died in harness, ठीक है। ड्यूटी के दौरान अगर किसी की डेथ हुई है, किसी के मम्मी की, पापा की, तो उसका अगर आपके पास कोई सर्टिफिकेट है, सर्टिफिकेट ऑफ प्रूफ है ये, ठीक है, कि उनके जो वॉर विडोज़ हैं या फिर dependents of personnel killed in action, ठीक है, वॉर वगैरह में किल्ड हुए हैं, तो उसका आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट एप्लीकेबल है। आई होप आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो you can comment me in the comment box. Documents में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, this I guaranteed you. Okay, then next is NCC C certificate if applicable. अब यहाँ पर कुछ ऐसी बातें हैं जो लिखी हैं, इनसाइड स्टोरी कुछ और है। सी गाइज, यहाँ पर एनसीसी सी सर्टिफिकेट लिखा है सिर्फ, लेकिन जिन बच्चों के पास एनसीसी ए और बी सर्टिफिकेट है वो भी चलेगा। सी तो दौड़ेगा लेकिन ए और बी है तब भी चलेगा, राइट। उसके थोड़े मार्क्स कम मिलेंगे बट फिर भी आपको इंटरव्यू में एड अप मार्क्स होते हैं सी सर्टिफिकेट के, ए और बी के भी होते हैं। क्योंकि मेरे टाइम पर एक बच्चे के पास ए सर्टिफिकेट था, एनसीसी ए सर्टिफिकेट, उसका वो एक्सेप्ट कर लिया था। Okay, then next is certificate of the participants in sports at school, college, district, state, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर, स्कूल लेवल पर, कॉलेज लेवल पर, अगर आपने कोई नेशनल लेवल पर या इंटरनेशनल लेवल पर आपने कोई स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट किया है और उसका आपके पास सर्टिफिकेट है तो वो आपको मस्ट है, वो बहुत फ़ायदा करेगा आपको, ठीक है, इंटरव्यू के दौरान। देन और यहाँ पर एक और है last point, that is 19 point. तो एनी अदर रिलेवेंट सर्टिफिकेट अगर आपके पास, आपने कोई स्कूल कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया है, ठीक है, whether it is your exhibition और पेंटिंग वगैरह कुछ भी है उससे रिलेवेंट, वो आप सर्टिफिकेट लगा सकते हो। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट, आपको जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो लेके आने हैं, जो आपके एडमिट कार्ड पर अटैच्ड है फ़ोटो, वैसे ही आपको फ़ोटो 8 लेके आनी है, ठीक है, कितनी, 8 फ़ोटोज़, ठीक है। ये 8 फ़ोटोज़ आपकी जो मेडिकल और इंटरव्यू की जो बुकलेट प्रोवाइड करी जाएगी वहाँ पर पेस्ट होगी। तो हो सके तो अपना ग्लू लेके जाना साथ, क्योंकि बच्चे देते नहीं हैं वहाँ पर, वो अपना करने में लगे रहते हैं। And then next is, I hope कि आपको प्रॉब्लम नहीं हो रही कि वॉइस से, क्योंकि अभी कोल्ड ठीक हुआ है, तो दिस इज़ इम्पॉर्टेंट टॉपिक, इसलिए मैंने वेट नहीं किया इसके लिए। ओके, देन नेक्स्ट इज़, सी यहाँ पर मेडिकल का भी लिखा है। ये जो आपका टीए और डीए है, ठीक है, ये मैंने बिल्कुल भी इसके लिए फॉर्म नहीं फिल किया था, फॉर्म वो देते हैं उधर ही, बट बच्चे बोलते हैं कि मुश्किल से आपको 300 रुपये लेंगे, 300 रुपये मिलते हैं, मतलब जो आपने, अ, अगर आप, अ, रिजर्वेशन करके आए हो इंटरव्यू सेंटर तक जहाँ पर आपका इंटरव्यू होना है, तो लास्ट में वो आपको जब सारा आपका मेडिकल वगैरह हो जाता है तो तब आपको ये फॉर्म सबमिट करना पड़ता है। इसका मेरे को एग्जैक्ट नॉलेज नहीं है और वैसे भी मैंने ये नहीं किया था फिर।
ओके, और आपको करना है तो उसको आप रीड कर लेना। Then fourth point, medical examination, इसमें लिखा है you will be subjected to medical examination and will not leave, ठीक है, अंडरलाइन करके लिखा है and will not leave the hospital till the complete medical examination is over and you are inform for the result of medical examination. अब एक और क्वेश्चन आता है यहाँ पर, एक बच्चे ने कमेंट में पूछा था कि आपका हमारा जो interview होगा उसका result आता है, तो सी गाइज वो interview ले लेते हैं बट आपको नहीं बताते कि आप interview में क्वालिफाई हो या नहीं हो। वो कंप्लीट मेरिट लिस्ट बन के आती है आपकी। मेडिकल अगर आप फिट हो जाते हो उसके बाद मेडिकल में आपको पता चल जाएगा कि आप फिट हो या अनफिट हो। ये मैं, ये मैंने आपको मेडिकल वाली वीडियो में बता दिया है कि अगर आप मेडिकल आपका प्रेसिडेंट बोर्ड के पास मेडिकल जाता है फाइनल आपका, ओके, तो वो वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि आप फिट हो या अनफिट हो। लेकिन interview का एज सच वो कुछ भी नहीं बताते, ठीक है, interview का कुछ नहीं बताते। The hospital till, uh, then इसमें लिखा है you will not leave the hospital, hospital and the result of the medical examination होगा आपका वहीं पर। एनी क्वेरी और doubt related to the medical examination will be clarified by the president medical board, जो आपका आर एम बी होता है। Okay, R M B and A M B पर मैं वीडियो आपको प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक है, मतलब, मतलब जो इनिशियल मेडिकल बोर्ड, बोर्ड होता है, ठीक है, जो इनिशियल मेडिकल बोर्ड होता है उसको, उसमें अगर आपको क्वेरी है तो आप प्रेसिडेंट ऑफ मेडिकल बोर्ड के पास अपनी क्वेरी लेके जा सकते हो, ठीक है। Then उसमें अगर आपको टेम्प्रेरी अनफिट कर दिया जाता है मेडिकल में तो उसके बाद दो स्टेप्स और होते हैं आपके पास, दो चॉइसेस और हो सकती हैं, this is, this is R M B and A M B, review medical board and appeal medical board. तो R M B A M B दो स्टेप्स और हैं, उस पर वो हम कभी और डिस्कस करेंगे, जब मेडिकल पास में होगा तभी हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि अभी काफ़ी सारे बच्चे 2021 प्रिपरेशन के लिए वीडियोस, अ, की डिमांड कर रहे हैं, तो वो भी प्रोवाइड करना ज़रूरी है, ठीक है। Then next is आपका जो फाइनल मेरिट लिस्ट होगा, मतलब आपका जो कंप्लीट आपका मेडिकल, अ, एंड interview के बाद, अ, जो आपका एडमिशन के लिए जो कॉल लेटर आएगा, ठीक है, MNS के कॉलेजेस में, तो फाइनल मेरिट लिस्ट आपका रिटन टेस्ट प्लस interview, ठीक है, रिटन टेस्ट प्लस interview का होगा आपका मेरिट लिस्ट बनेगी इसके बेसिस पर, and will be prepared at inter वो sorry Indian headquarter and only as per the merit and vacancy subjects to the medical fitness. Medical fitness है अगर वो बच्चा और उसकी मेरिट लिस्ट में नाम, अ, है तो उसको फिर कैंडिडेट को कॉल लेटर भेजा जाता है फॉर द एडमिशन, ठीक है। तो फाइनल जो सिलेक्शन है ना, जैसे interview के लिए जिस बच्चे को interview के लिए बुलाया गया है उनके तो नाम आ जाते हैं, लेकिन जो फाइनल मेरिट लिस्ट होती है, अ, for the admission for this different colleges in M N S, M N S के डिफरेंट कॉलेजेस के लिए अगर आप जब एडमिशन के लिए जाते हो तो आपको पर्टिकुलर मैसेज या फिर कॉल लेटर भेजा जाता है, वो आपको लिस्ट प्रोवाइड नहीं करते, ठीक है।
यहाँ पर आपको नोट लिखा है कि all candidates appearing ten plus two board examination must subject the attest copy of the twelfth marksheet soon after. ये आपका रिजल्ट के बाद वाला जो स्टेप है, अगर आप ट्वेल्थ अपीयरिंग हो, क्योंकि पहले तो आपको ट्वेल्थ अपीयरिंग हो और आपने एग्ज़ाम दिया है तब तो आपके पास ट्वेल्थ मार्कशीट नहीं होगी ना, तो इसलिए तब आपको हॉल टिकट वगैरह लगा देनी है, मतलब टेम्प्रेरी बेसिस पर इंटरव्यू के दौरान। उसके बाद जब आपका एडमिशन हो जाता है, उन बच्चों के लिए बोला है कि जिनका एडमिशन हो गया है, उनका कॉल लेटर आ गया है, लेकिन उन्होंने अभी टेंथ की वो सॉरी ट्वेल्थ की मार्कशीट नहीं जमा करी है, उसके लिए ये है, ठीक है। तो इसे भी पढ़ लेना। वैसे मेन इंपॉर्टेंट आपके डॉक्यूमेंट्स अभी हैं, तो डॉक्यूमेंट्स आप प्रिपेयर करो अपने, ठीक है। एंड येस आफ्टर दैट जो रिज़ल्ट डेट है, तो क्योंकि सी गाइज मैं इसमें आपको एक प्रूफ दिखा देती हूँ। पिछली बार एग्ज़ाम हुआ था thirteen of February two thousand nineteen में, MNS 2019 का। तो जो एडमिट कार्ड की जो लिस्ट है, मेरा जो इंटरव्यू था वो एट्थ को था, मतलब ठीक है, मई में था, मई में था। और जैसे आपका हमारा जो एग्ज़ाम था फोर्टीन ऑफ फरवरी को था, two thousand nineteen, fourteen February two thousand nineteen को MNS के एग्ज़ाम था। और जो रिज़ल्ट आया था वो थर्टी फर्स्ट या फिर thirty, I don't know the exact date, लेकिन thirty first and thirtieth of March को आपका हमारा रिज़ल्ट आ गया था 2019 का, ठीक है। तो बेसिकली एक महीने से ज़्यादा लगे था, लेकिन इस बार क्या है, ऑनलाइन है, तो इस बेसिस पर मैं आपको बता रही हूँ, ठीक है। तो आपका रिज़ल्ट जो है फर्स्ट और the second week of October में डेफिनेटली रिलीज़ हो जाएगा। ये मैक्सिमम टाइम है, इससे पहले भी आ सकता है, लेकिन मैक्सिमम इतना टाइम लगना चाहिए अगर ऑनलाइन, क्योंकि ऑनलाइन हुआ है, सीबीटी बेस्ड हुआ है, तो इतने में रिज़ल्ट आना चाहिए। देन एप्लीकेशन, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे हैं 2021 की प्रिपरेशन कर रहे हैं MNS के लिए, तो जो 21 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको एक मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि नवंबर में भी अपने फॉर्म चेक करते रहना, क्योंकि कभी कभार हम सोचते हैं दिसंबर में आते हैं, बट ऐसा नहीं होता, नवंबर में भी आ जाते हैं, ठीक है। 2019 के 2018 के नवंबर में रिलीज़ हो गए थे, ठीक है। तो इसलिए मैं बोल रही हूँ नवंबर और दिसंबर में चेक करते रहना, कभी भी आ सकता है। Okay guys, this is end of the video and 2021 की प्रिपरेशन मैं जल्दी प्रोवाइड कर दूँगी आपको वीडियोस उसके लिए, बट अभी थोड़ी you know health problem है, तो इसलिए मैं वीडियो रेगुलर बेसिस पर नहीं प्रोवाइड कर सकती। ओके गाइज, जो भी डाउट है पूछ लेना, एंड आई होप आपको डॉक्यूमेंट्स तो सारे क्लियर होंगे, या मैंने आपको प्रूफ दिखाया, ठीक है। प्रूफ दिखाने से ये होता है आपको थोड़ा रिलायंट फील होगा कि हाँ यही डॉक्यूमेंट्स चाहिए। Okay okay guys, thank you.